तो मिस्टेक नंबर वन, देखिए इग्नोरिंग योर एनसीईआरटी। अब ये गलती जनरली करता कौन है? ये गलती जनरली एलेवेंथ के स्टूडेंट्स करते हैं। आपको होता क्या है, आपने नई नई किसी ना किसी क्लास में एडमिशन ले लिया, आपको अपने क्लास के नोट्स मिल जाएंगे, तो आप क्या करोगे, आपका जो एनसीईआरटी है इस एनसीईआरटी को साइड में रख दोगे। You will be like कि भाई जो मेरा पेपर है क्लास का वो नोट्स से आ रहा है। जो कोई भी पेपर हो, किसी भी क्लास का पेपर हो, उसका 80 टू 85% क्वेश्चंस जो है वो आपके एनसीईआरटी से आते हैं। तो आपको ये गलती नहीं करना है, आपको सारे सब्जेक्ट के एनसीईआरटी पढ़ना है, physics, chemistry, bio. You will be like physics की, मैंने कहा यस, फिजिक्स की भी एनसीईआरटी पढ़ना है, तो आपका मेन फोकस एनसीईआरटी पे रहेगा। Second mistake, neglecting physics numericals. मतलब जो बच्चे, जो एवरेज बच्चे, वो जनरली करते क्या है, देर लाइक कि भाई वो क्लास में जाएंगे, फिजिक्स के जो सर ने नोट्स लिखा है वो नोट्स को पढ़ेंगे, क्लास में जो न्यूमेरिकल्स का है वो न्यूमेरिकल्स को याद कर लेंगे और फॉर्मूला याद कर लेंगे। वो न्यूमेरिकल्स खुद से प्रैक्टिस नहीं करते जनरली। मैंने भी अपने प्रिपरेशन फेज में ऑब्जर्व किया है, वो जनरली न्यूमेरिकल्स बहुत कम प्रैक्टिस करते हैं। तो आपको करना क्या है, आपको डेली 50 न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस करने हैं फिजिक्स के, जिससे आपका Time management भी होगा और आपको एक बूस्ट भी मिलेगा कि भाई न्यूमेरिकल्स सॉल्व हो रहे हैं। तो सेकेंड गलती, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स को निग्लेक्ट नहीं करना है। Mistake number 3, not revising chemistry regularly. आप बायो का रोज रिवीजन करते हो, कुछ कुछ बच्चे फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करते हैं, बट Chemistry को आप ज़्यादा ध्यान देते नहीं हो। आपको लगता है Chemistry क्या ईजी है, सॉल्व हो जाएगा, बट नहीं भाई, ऐसा नहीं होता है। जो एस ब्लॉक है, जो पी ब्लॉक है, मतलब आपका इनऑर्गेनिक Chemistry और ऑर्गेनिक Chemistry को रेगुलर रिवीजन लगता है, तो you should be like कि दिन का मैं आधा घंटा निकालूंगा, रोज का बस ज़्यादा नहीं, आधा घंटा निकालिए। ऑर्गेनिक Chemistry उनके फॉर्मूलाज याद कीजिए, रिएक्शन याद कीजिए, तो इससे आपके स्कोर को बूस्ट मिलेगा। रोज का बस आधा घंटा इनऑर्गेनिक Chemistry और ऑर्गेनिक Chemistry पढ़ना है। Mistake number 4, poor time management. आपका जो NEET का पेपर आता है उसमें 4 सब्जेक्ट होते हैं, बट इनको टाइम मैनेज कैसे करना है? जब आप घर पे आओगे तो आपको चारों सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज देना है, क्योंकि पेपर भी तो सबको इक्वल वेटेज देता है। ऐसा नहीं कि फिजिक्स के मार्क्स ज्यादा है, बायो के मार्क्स कम है, ऐसा तो नहीं है ना पेपर में, सबके मार्क्स सेम है, मतलब आपको सबको इक्वल टाइम देना है, जिससे होगा क्या, आपका जो स्कोर है वो शायद से थोड़ा कम रह सकता है, बट सब में जो राइज होगा वो ग्रेजुअल राइज होगा, जिससे आपकी कंसिस्टेंसी बढ़ेगी। एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाइए, चारों सब्जेक्ट को इक्वल वेटेज देना। Mistake number 5, overloading on study material. जो NEET है उसके लिए मार्केट में बहुत सारी रेफरेंस बुक्स है, तो बच्चे करते क्या है, मार्केट में जाते, इस कंपनी की रेफरेंस बुक लाएंगे, इस कंपनी की रेफरेंस बुक लाएंगे, एक चैप्टर इससे पढ़ेंगे, एक चैप्टर इससे पढ़ेंगे। उससे होता क्या है, आपके दिमाग में कंफ्यूजन होगा। तो आपको करना क्या है, कोई भी एक या दो अच्छी रेफरेंस बुक लेना है, उसको स्टिक करना है, उसमें के सारे क्वेश्चन सॉल्व करना है, उसमें की थ्योरी पढ़ना है, उसमें के न्यूमेरिकल सॉल्व करना है। बस एक या दो बुक्स काफ़ी है मेरे हिसाब से। अगर आपके पास पूरा सेट रहेगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो एक से दो किताबें मेरे हिसाब से मोर देन इफिशियंट है। Mistake number 6, skipping your mock test. Generally बच्चे क्या करते हैं, एग्जाम आ गई पास में, पढ़ के नहीं हुआ, भाई मुझे डर लग रहा है, भाई मैं एग्जाम नहीं दूंगा। तो आपको ये नहीं करना है, पढ़ाई हो या ना हो, एग्जाम में जाइए, एग्जाम दीजिए।
Exam is like your duty, आपको एग्जाम कुछ भी करके देना है, एग्जाम को कभी स्किप मत कीजिएगा। अगर आप एग्जाम को स्किप करोगे तो आप उस टॉपिक को स्किप कर रहे हो। होता क्या, एग्जाम आती है तो आपके दिमाग में प्रेशर आएगा, तो आप उस टॉपिक को कुछ भी करके पढ़ोगे, उससे में आपका रिवीजन तो हो रहा है। अगर आप सोचोगे नहीं भाई टॉपिक हार्ड है, मैं एग्जाम नहीं देता हूँ, तो ऐसा मत कीजिए। एग्जाम में जाइए, एग्जाम दीजिए और आने के बाद उस टॉपिक का एनालिसिस कीजिए, जिससे आपको उस टॉपिक को समझने में आसानी होगी। Mistake number seven, not practising O M R sheet. अभी तो ऑनलाइन का जमाना हो गया, बहुत से बच्चे सोचते हैं भाई ऑफलाइन पेपर देने का अच्छा मैं ऑनलाइन दे देता हूँ, तो आप ऑनलाइन पेपर सॉल्व करते हो। आपको लगता है कि भाई आप O M R sheet solve नहीं करोगे तो आप अपने चालीस से पचास मिनट बचा लोगे। अरे चालीस पचास मिनट बचा के करोगे क्या मेरे भाई, मुझे बताइए। आपको जो NEET का एग्जाम होता है उसमें तो ओ एम आर फिल करना है ना आपको। तो आप जब भी घर में ऑनलाइन पेपर सॉल्व कर रहे हो, एक ओ एम आर की कॉपी ले लीजिए। इस तरीके से मेरे पास एक ओ एम आर की कॉपी है, जिससे आपका ओ एम आर फिलिंग का प्रैक्टिस भी हो जाएगा, आपका Time management भी अच्छा होगा और आपको समझ में आ जाएगा कि नहीं भाई ढाई घंटे में या तीन घंटे में मेरा पेपर खत्म हो रहा है, लास्ट के बीस मिनट बचते हैं जिसमें मैं रिविजन कर सकता हूँ। Mistake number eight, not analysing your mistakes. तो मेरे पास एक क्वेश्चन पेपर है, अब मैं इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर दिया। Now I am like कि भाई पेपर हो गया, छुट्टी भाई टॉपिक खत्म, अगले टॉपिक की पढ़ाई करेंगे। तो ऐसा नहीं करना है, आपको करना क्या है, ये पेपर हो गया, आप एग्जाम से आ गए, पेपर को देखिए कि आपने कौन सा क्वेश्चन गलत किया, आपने क्वेश्चन गलत क्यों किया, क्या आपको ये सही में नहीं आता था, या आपने इस क्वेश्चन में तुक्का मारा है। वैसे क्वेश्चंस ढूंढिए, उन क्वेश्चंस को गैदर कीजिए, किसी नोटबुक में लिखिए, किसी रेफरेंस बुक में लिखिए और उनको मार्क कर करके अपने दिमाग में, नहीं भाई ये क्वेश्चन इस पेपर में मैं गलत किया था, तो कुछ भी करके नहीं क्वेश्चन गलत होना चाहिए, बट ये क्वेश्चन अगले पेपर में गलत नहीं करना है। Mistake number nine, lack of biology diagram practice. जब आप बायोलॉजी पढ़ते हो तो आप अपने डायग्राम को अच्छे से पढ़ते नहीं हो। जैसे कि मैं आपको अपने एनसीईआरटी का एक पेज दिखाता हूँ, मेरी खुद की एनसीईआरटी है, जैसे कि आप इधर देख सकते हो, ये छोटा सा डायग्राम है। ये डायग्राम किसका है, एडिनाइलिक एसिड, तो मैं इसको पढ़ रखा है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैं एक छोटा सा डायग्राम भी ड्रॉ करके रखा है, आपको यहाँ दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको आपके जो एनसीईआरटी में कितने भी डायग्राम्स हो, आपको उन डायग्राम्स को इग्नोर नहीं करना है। जैसे कि आप इस डायग्राम्स को देख सकते हो इस तरीके से मैं सारे डायग्राम्स अपने हिसाब से पढ़ के रखा है। आपको डायग्राम्स को इग्नोर नहीं करना है क्योंकि उसमें से छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं पेपर में। Mistake number ten, ignoring previous year paper. बहुत से बच्चे जनरली करते क्या है, पेपर हो गया तो प्रीवियस ईयर पेपर नहीं पढ़ते, पेपर को जा रहे तो भाई थ्योरी पढ़ रहे, थ्योरी पढ़ रहे। अरे भाई थ्योरी कब तक पढ़ोगे, पता भी तो होना चाहिए कि क्वेश्चन आते किस तरीके से। बस पढ़ के जा रहे हो एग्जाम में, उसका क्या फायदा बताओ मुझे। मैं सब याद कर लिया बट मुझे पता ही नहीं क्वेश्चन आते किस तरीके से, तो उससे आपका स्कोर बूस्ट तो नहीं होगा ना मेरे भाई। तो उसके लिए आपको प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ना है। कुछ कुछ लोग को लगता है भाई प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ना टाइम पास है, ऐसे मेरे दोस्त थे, फिर क्या हुआ उनका सिलेक्शन नहीं हुआ या छोटा कॉलेज मिल गया, तो ये नहीं करना है। Mistake number eleven, rote learning in physics. अब ये रोट लर्निंग इन फिजिक्स क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। देखिए बहुत से बच्चे क्या है क्लास में जाते हैं, फिजिक्स के क्लास में बैठते हैं, क्लास में ध्यान देंगे नहीं, सर बोर्ड पे फॉर्मूला लिख देंगे, दे भी लाइक कि भाई ये फॉर्मूला याद कर लिया आंसर आ जाएगा। भाई इस तरीके से नहीं होता है।
फॉर्मूला याद करने से अगर आंसर आते ना भाई तो मैं पूरा किताब याद कर लूँ, सारे क्वेश्चन बन जाए, समझ रहे हो? तो ये नहीं होता है। बट जो कंसेप्ट वो कहाँ से लाओगे? तो ये कंसेप्ट याद करना जरूरी है, फॉर्मूला याद मत कीजिए, कंसेप्ट को समझिए, फॉर्मूला अपने आप याद हो जाएगा। Mistake number twelve, not following your time table. आपने एक टाइम टेबल बना लिया, मैंने कहता हूँ कि पूरे साल का टाइम टेबल बनाइए भाई, साल का टाइम टेबल तो मैंने भी नहीं बनाया था। Time table should be like weekly या फोर्टनाइटली। आप पंद्रह दिन का टाइम टेबल बनाइए, एक हफ्ते का टाइम टेबल बनाइए, और जो टाइम टेबल बनाइए उसे स्टिक कीजिए। जैसे कि आपका एक चैप्टर आ रहा है एनिमल किंगडम, अब आपको पता है भाई इसको टाइम लगेगा, इसको याद करने में टाइम लगेगा, तो फिजिक्स का टाइम थोड़ा कम कर दीजिए बीस वीक में, और बायो का टाइम बढ़ा दीजिए। फिजिक्स का थोड़ा पढ़िए, बायो का टाइम बढ़ाइए, जिससे होगा क्या, आपको फिजिक्स भी हो रहा है, बायो भी हो रहा है, एनिमल किंगडम थोड़ा टफ चैप्टर है, उसमें ज़्यादा एग्जाम्पल्स है, तो आपके एग्जाम्पल्स भी तो याद हो रहे हैं, समझ रहे हो? तो इस तरीके से आपको अपना जो टाइम टेबल है उसको मैनेज करना है। Mistake number thirteen, overlooking inorganic chemistry. जो इनऑर्गेनिक Chemistry उसमें बहुत याद करना पड़ता है, उसमें बायो जैसा याद करना पड़ता है। जो इनऑर्गेनिक Chemistry उसको लास्ट में करती है कि भाई बायो जैसा है तो लास्ट में हो जाएगा, भाई ऐसा नहीं होता है, इनऑर्गेनिक Chemistry लास्ट में नहीं होता है, उसको आपको पहले दिन से पढ़ना पड़ता है। इनऑर्गेनिक Chemistry का सिंपल सीन है, आप जितना ज़्यादा पढ़ोगे, जितना ज़्यादा रिवाइज करोगे, उतना ज़्यादा आपके दिमाग में जाएगा। उसका रोज़ का पंद्रह बीस मिनट, पंद्रह बीस मिनट रिविजन करोगे तो then yes there you are, आप परफेक्ट हो जाओगे इनऑर्गेनिक Chemistry में। Mistake number fourteen, no formula sheet for physics and chemistry. आप पढ़ रहे हो, आप फॉर्मूला याद करने की कोशिश कर रहे हो, बट कितने फॉर्मूले याद रखोगे, सभी फॉर्मूले तो दिमाग में आते नहीं है ना। तो उसके लिए आपको करना क्या है, ये मेरा खुद का शीट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपको कैमरा में दिख रहा होगा, इस तरीके से आपको कोई ना कोई एक फार्मूला शीट बना लीजिए, जिससे आपके सारे फॉर्मूला एक छोटी सी डायरी बना लीजिए। इस तरीके से आपके सारे फॉर्मूला इस डायरी में आ जाएंगे, जिससे आपको बाद में रिवीजन और पढ़ने में आसानी होगी। कोई भी फॉर्मूला भूल गए, एज ए स्नैप एक चुटकी बजा दी, फॉर्मूला हाजिर हो गया। तो इस तरीके से आपके पास एक फार्मूला शीट रेडी होनी चाहिए फिजिक्स और Chemistry दोनों की। Mistake number fifteen, not making flow charts. मतलब जब आप पढ़ रहे हो तो आप पढ़ रहे हो, लेकिन कुछ कुछ कंसेप्ट होते हैं ना जिनके लिए आपके पास डायग्राम रेडी होना चाहिए, आपके पास फ्लो चार्ट रेडी होना चाहिए। तो मैं आपको एक दिखा देता हूँ, ये मेरे एनसीईआरटी के एक पेज में आपके लिए निकाला है क्योंकि एनसीईआरटी पुराना हो गया है। ये देखिए, दिख रहा है आपको, कैमरा में दिख रहा होगा शायद से। इस तरीके से आपको कोई ना कोई फ्लो चार्ट रेडी होना चाहिए। अब ये आपका स्टेप्स ऑफ ग्लाइकोलिसिस है, तो इसके बाजू में मैं आपने एक छोटा सा फ्लो चार्ट बना लिया है, इसके ऊपर मैं सब छोटी छोटी चीज़ें लिख दिया है, जिससे आपको बाद में मेमोराइज करने में आसान होता है। अब मैंने इसे अपने एनसीईआरटी में बनाया, आप इसके लिए एक छोटी सी डायरी भी बना सकते हो, डिपेंड्स ऑन यू, बट आपके पास फ्लो चार्ट्स रेडी होने चाहिए।